अबस्कार दोस्तों मैं आपका होसार टेकलिटर से हूं और आज हम आपके लिए लेके आए हैं TAMEX की TAMEX Fit 2.0 स्मार्ट वाच इसका हम करेंगे आपके लिए डिटेल रिवीवी और जानेंगे कि यह स्मार्ट वाच कैसा है तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि यह जो आपको स्मार्ट वाच है यह आपको कॉलिंग स्मार्ट वाच है यहाँ पर देख सकते हैं यहां मेंशन है और सबसे बढ़िया बात है इसका जो डिस्प्ले है यह आपको 1.72 इंच का है जो कि आपको full touch color display वाले feature के में यहाँ पे इसके जो कुछ features दिये गए हैं वो मैं आपको बताना चाहूंगा, यह smart watch आपको color touch display, make and receive calls, activity tracking, heart rate monitoring, blood oxygen saturation monitoring, इसके अलावा यहाँ पे देखी, यहाँ पे भी इसके बहुत सारे features mentioned हैं जैसे कि call, SMS and social alerts, media controls, slip tracking, sports mode, multi-day battery, यह सारे features के साथ आपको आता है, एक काम हम परते हैं कि यहाँ से इस box को हम हटाते हैं और चेक करते हैं कि इसके अंदर आपको क्या-क्या मिलेगा, तो देखे सबसे उपर है यह आपको timex fit 2.0 smart watch, यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो यहाँ पे देखे, यहाँ पे मैंने box के अंदर से इसके items को निकाल लिया है यह है आपको smart watch और यह है इसका charging cord, इसी के through आप इस smart watch को आप charge करोगे, आई अब हम बात करते हैं इसके design के बारे में, तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसके screen के बारे में, तो यह जो आपको timex की calling smart watch है, इसका जो display है, यह आपको 1.72 इंच का है, यहाँ पे आप देख सकते watch आप देखे, यहाँ पे on हुआ है, इसके side में यह पूरा का पूरा आपको metal body है, जो कि आप देख सकते हैं, इसको काफी premium बना रहा है, यहाँ पे आप देखिए, इसका जो यह आपको button है, यह भी आपको metal है, इसके ठीक पीछे यहाँ पे इसका charging port area दिया गया है, यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको timex की branding दी गई है, इसके अलावा अगर हम बात करें, इसके build की तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसका जो यह built है, यह भी काफी मजबूत है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसको मैं पूरा खींच रहा हूँ, फिर भी यह तूत नहीं रहा है, यहाँ पे यह जो area है, यह भी आपको metal finish के साथ आता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो यह तो बात हो गई इसके design के बारे में, आईए एक काम हम करते हैं, कि इस smart watch के अंदर चलते हैं, और देखते हैं कि यहाँ आपको और क्या चा मिलेगा, यहाँ पे यहाँ पे इसके बहुत सारे functions हैं, जैसे कि है steps है, phone है, major HR है, यानि heart rate को major करने के लिए sleep है, spo2 यानि oxygen को major करने के लिए है, major BP यानि की blood pressure को major करने के लिए sports, इसमें मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस smart watch में आपको 20 sports के modes मिलेंगे, sports record है, breed है, camera है, इसके नीचे आपको music player है, alarm है, countdown है, stopwatch है, यहाँ देखे, calculator है, flash light है, और others है, others के अंदर यहाँ पे देखे, यहाँ पे आपको display है, display में आप देखे, यहाँ पे इतने सारे आपको modes दिये गए हैं, जैसे कि auto slip है, menu style है, और brightness है, menu style के हम बात करें तो देखे, यहाँ पे दो आपको menu style दिया हुआ है, इसके अलावा यहाँ पे आप देखे, यहाँ पे है, आपको vibration है, उसके नीचे है, power mode है, night mode है, यह सब कुछ आपको यहाँ पे दिया हुआ है, इसके अलावा यहाँ पे जब आप इसको right से left के तरफ slide करोगे, तो यह देखे, यहाँ पे steps है, heart rate है, sleep है, spo2 है, blood pressure है, camera है sports है, यहाँ पे आप देख सकते है, music player है, breathe है, यह सब कुछ आपको यहाँ पे दिया हुआ है, इसके अलावा यहाँ पे मैं आपको एक और बढ़िया इसका जो feature है हुआ दिखाना चाहूँगा, इसके लिए हम इसको left से right के तरफ slide करेंगे, और others में जाएंगे, display पे जाए honeycomb के उपर हम tap करेंगे, तो और देखें, यहाँ पे यह इस तरीके से इसका जो आप देख सकते हैं, layout हो चुका है, यहाँ पे आप देख सकते है, spo2 है, heart rate के लिए है, यहाँ पे clock है, यह सारा कुछ दिया हुआ है, इसको अगर आपको फिर से back to normal करना है, तो यहाँ पे जाना है, menu style पे जाना है, और menu style पे यहाँ पे tap करोगे, तो यह देखें, यहाँ पे यह जो सारे जो इसके जो functions थे इस तरीके से फिर से आ गए, तो यह काफी एक अच्छा feature है इसमें, जब आप इसको उपर से नीचे के तरफ slide करोगे, तो यहाँ पे खूब सारे features दिये ग हैं, यह आपको जो एक smart watch है, अभी तक मैंने, जितने भी आपको smart watch अभी तक मैंने review किये हैं, उस भी यह मुझे सबसे अच्छा यहाँ पे आपको यह, इसका UI और इसमें जो features दिये गए हैं, वो लग रहा है, यह देखें, यहाँ पे आपको heart rate को measure कर रहा है, यहाँ पे आ यहाँ पे आपको heart rate को measure कर चुका है, 98 आ रहा है, इसको जब आप यहाँ से ऐसे slide करोगे, तो यहाँ पे देखें, यहाँ पे पूरा detail में यहाँ पे आपको सब कुछ यहाँ पे मिलेगा, तो यह जो आपको smart watch है, इस type का smart watch अभी तक मैंने review नहीं किया, यह काफी अच्छे इसमें इसकी UI है, इसके functions है, यहाँ पे देखें, यहाँ पे हम SPO2 यानि oxygen level को measure कर रहे हैं, यहाँ पे देखें, measure करना यह शुरू कर चुका है, यहाँ पे देखें, यहाँ पे इसने oxygen level को measure कर लिया है, इसको जब हम नीचे से उपर की तरफ slide करेंगे, तो यहाँ पे देख सकते हैं यहां पर देखे यहां पर आपको BP major हो चुका है यहां पर आप देख सकते हैं इसको जब नीचे से उपर की तरफ slide करेंगे तो यहां पर देखे normal है और इसमें आप देखे यहां पर seven data यहां पर आपको save होगा यह काफी एक अच्छा आपको यहाँ पर मुझे feature लगा अभी तक मैंने जैसे कि मैंने आपको बताए कि अभी तक मैंने जितने भी आपको smart watches के review किये हैं उसमें यह मुझे काफी सही लगा इसमें खूब सारे आपको features हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं camera को यहां से control कर सकते हैं और सबसे बढ़िया बात यह है इस smart watch की कि इसकी जो battery की जो life है यह आपको 6-7 दिन की है यानि week में आप इसको एक बार charge करो और एक week की छुट्टी तो यह काफी एक अच्छा feature है इसके लावा आप इसके जो यह smart watch का यह जो dial face है इसको आप बदल सकते ह यहां पर आसे tap करो और यहां पर देखिए जैसे कि मुझे यह पसंद आ रहा है तो यह देखिए यहां पर मैंने इसको set कर दिया है इसमें आपको 200 से ज्यादा watch traces मिलेंगे जिसको कि आप बदल सकते हैं यह smart watch जो है यह आपको एक calling smart watch है इस smart watch को मैं अपने एक smartphone के साथ इसक call करते हैं और देखते हैं कि call आता है कि नहीं तो यहां पर देखिए यहां पर आपको call आ रहा है यहां पर आप देख सकते हैं यहीं से हम इसको reject भी कर सकते हैं तो यहां पर मैंने reject कर दिया तो दोस्तों यहां पर आपने देखा कि यहां पर मैंने इस smart watch के उपर call किया call ने इसको cut किया तो यह सारे काम को करने के लिए आपको इस smart watch को अपने smartphone के साथ connect करना है तो यहाँ पे देखे यहाँ पे मैंने इस smart watch को अपने इस smartphone के साथ already connect कर रहा था और app का नाम है आपको Tamex Fit 2.0 जिसके through आप इस smart watch को आप connect करोगे तो यहाँ पे देखें यहाँ पे यह आपको smart watch connected है यहाँ पे मैंने जो data लिया था smart watch के उपर वो सारा यहाँ पे आपको दिख रहा है आप देख सकते हैं heart rate है इसके नीचे blood oxygen है blood pressure है यह सारा कुछ जब हम घरी के उपर tap करेंगे तो यहाँ पे देखें connected है battery जो देखें 30% यहाँ पे दिख रहा है यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे हैं आपको watch faces है alarm है notifications है notifications के अंदर आप यहाँ पे जाके आपको call को आपको enable करना होगा SMS को enable करना होगा इसके लाबा जो जो आप का notification आपको smart watch के उपर चाहिए उसको आप यहाँ से जाके आप enable करेंगे जैसे की whatsapp है instagram है facebook है यह सारे तो यहाँ से बाहर निकलते हैं camera के नीचे settings है settings में देखें यहाँ पे है आपको find device है आपको reminder to move है do not disturb है यह सारा कुछ यहाँ पे आपको दिया हुआ है इसके नीचे upgrade है और सबसे नीचे आपको about us है watch faces के अंदर देखें यहाँ पे आपको खुब सारे आपको watch faces हैं जिसको कि आप install कर सकते हो जैसे कि मैं एक normal सा आपके सामने इसको install कर रहा हूँ यह आप देखें watch face के उपर यह जाकर आपको install होगा यहाँ पे देखें यहाँ पे देखिए यहाँ पे smart watch के उपर यह downloading हो रहा है 68% 69% यहाँ पे आप देख सकते हैं इस जगह और यहाँ पे देखें यहाँ पे यहाँ पे आपको smart watch का यह जो dial face है यह आपको बदल चुका यहाँ पे मैंने जो watch face मैंने चूच किया था वो मेरे smart watch के उपर आ गया है तो इस तरीके से भी आप smart watch का यह जो dial face है आप बदल सकते हैं आई अब हम दिखाते हैं कि आप इस smart watch को charge कैसे कर रहे हैं तो यह दिखे आपको इस part को smart watch के पीछे इस तरीके से लगाना है और यहां पर देखे यहां पर यह charging होने लगा है और दूसरे सिरे को आपको जो भी आपके पास power adapter है उसमें आप लगा दो और उसके बाद यह smart watch आपको charge होने लगेगा यहां पर आप देख सकते हैं यह चार्ज हो रहा है तो दोस्तों यह था मेरा आपके लिए एक detail review timex speed 2.0 calling smart watch का आपको यह smart watch कैसा लगा यह आप नीचे comment section में comment करके हमे ज़रूर बता है इस smart watch के बारे में आपको और कोई भी जानकारी चाहिए इसके लिए भी आप हमें comment section में comment करकर फूल सकते हैं इस smart watch का price कितना है इसको आप कहां से purchase करोगे यह सारी बाते मैं नीचे description area में आपके साथ share कर दूँगा अब मैं आपसे इस video से विदा लेना चा कर दो